अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में एक के बाद एक चार धमाके हुए। एक मस्जिद और उत्तरी शहर मजार ए शरीफ में यात्री वैन में तीन धमाके हुए। मस्जिद के पल्पिट में विस्फोट रखे गए थे, जिसमें कम से कम 11 लोगों की मौत हुई है। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान द्वारा संचालित आज़ादी मार्च को रोकने के लिए पाकिस्तानी सरकार ने रेड जोन में सेना की तैनाती कर दी है। वहां सुरक्षाकर्मियों और प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प हो रही है। सुप्रीम कोर्ट, संसद भवन, प्रधानमंत्री भवन, प्रेसिडेंसी, पाकिस्तान सचिवालय और राजनयिक एन्क्लेव जैसी महत्वपूर्ण इमारतों की सुरक्षा के लिए सेना को तैनात किया गया है। इमरान के समर्थकों ने मेट्रो स्टेशन पर आग लगा दी। कुछ मीडियाकर्मी घायल हो गए। इस्लामाबाद युद्ध का मैदान बन गया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार 27 मई से 31 मई तक उत्तर प्रदेश में कई जगहों पर गरज के साथ बारिश हो सकती है। इसका सबसे ज्यादा असर पश्चिमी यूपी के जिलों में देखने को मिलेगा। लखनऊ में शनिवार को बारिश का अनुमान है। इसकी वजह से अभी कुछ दिन और मौसम नर्म रहेगा और लू चलने की कोई संभावना नहीं है। स्वातंत्र्यवीर सावरकर की जयंती पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा श्री उदय माहूकर एवं श्री चिरायु पंडित की सद्य प्रकाशित पुस्तक वीर सावरकर जो भारत का विभाजन रोक सकते थे और उनकी राष्ट्रीय सुरक्षा दृष्टि का लोकार्पण शनिवार को इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान विभूति खंड गोमती नगर लखनऊ में होगा। उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की तेरह सीटों के लिए चुनाव 20 जून को होंगे, जिसके लिए 2 जून से नामांकन शुरू होगा। लंदन स्थित कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी पहुंचे कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी का सामना भारतीय सिविल सेवा अधिकारी सिद्धार्थ वर्मा से हो गया और उन्होंने राहुल गांधी को जमकर लताड़ा। अधिकारी ने राहुल गांधी से पूछा कि क्या राजनेता के तौर पर आपको नहीं लगता कि भारत को लेकर आपका विचार न सिर्फ गलत है, बल्कि विनाश करने वाला भी है, क्योंकि यह हजारों वर्षों के इतिहास को छिपाने का प्रयास करता है। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में सुरक्षा बलों ने लश्कर के तीन आतंकवादियों को कई घंटे चली मुठभेड़ के बाद मार गिराया। सारे आतंकी घुसपैठ की कोशिश कर रहे थे। इनके पास से भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद किए गए हैं। पश्चिम अफ्रीकी देश सेनेगल में बड़ा हादसा हो गया है। तिवाउने में एक अस्पताल में आग लगने से 11 नवजात शिशुओं की मौत हो गई। शेयर बाजार की शुरुआत आज मजबूती के साथ हुई। बीएसई का 30 स्टॉक्स वाला प्रमुख संवेदी सूचकांक सेंसेक्स 201 अंकों के फायदे के साथ तिरपन हजार नौ सौ पचास दशमलव आठ चार के स्तर पर खुला। लखनऊ की महापौर संयुक्ता भाटिया ने विगत 19 मई को बैठक कर समस्त वार्डों और समस्त मोहल्लों में नाली सफाई और छोटे नालों की सफाई करने के लिए 25 मई तक का अल्टीमेटम दिया था। 25 मई पूर्ण होने पर महापौर संयुक्ता भाटिया ने अपर नगर आयुक्त अभय पांडेय को पत्र लिखकर नाली सफाई अभियान का निरीक्षण कराने के निर्देश दिए।
महापौर ने रैंडम आधार पर निरीक्षण करने हेतु कहा गया। महापौर ने समस्त वार्डों में नाली सफाई अभियान का निरीक्षण हेतु अलग विभागों और अलग जोन के अधिकारियों को भेजने के लिए निर्देशित किया। साथ ही निरीक्षण के दौरान डिजिटल डायरी बनाकर पूरी रिपोर्ट भी प्रेषित करने को कहा है।
आईपीएल 2022 के एलिमिनेटर मैच में कल रॉयल चैलेंजर बेंगलोर ने लखनऊ सुपर जॉइंट्स को 14 रन से हरा दिया। एलिमिनेटर का यह मैच कोलकाता के ईडन गार्डन पर खेला गया। अब कल दूसरे क्वालिफाई मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स से होगा।